नमस्कार दोस्तों, ocn network में आपका स्वागत है। सूरत की कोर्ट से राहुल गांधी को मानहानि के मामले में दो साल की कैद हुई। शनिवार को उन्होंने प्रेस कांफ्रेंस की। सबकी निगाहें इस पर टिकी हुई थी कि जो दो साल की सजा मिली है, इस पर कुछ बोलेंगे, कुछ सफाई देंगे। ऐसा नहीं हुआ। इसके विपरीत वो नरेंद्र मोदी पर, गौतम अडानी पर ही बोलते रहे और इस बीच कम से कम दो पत्रकारों से वो उलझ गए। एक सवाल उनसे पूछा गया था सजा को लेकर के कि भारतीय जनता पार्टी ये कह रही है कि आपने ओबीसी समुदाय का अपमान किया और राहुल गांधी चूंकि इस पर कुछ बोलना ही नहीं चाहते थे, तो एक ऐसे पत्रकार पर वो लगभग बरस पड़े, उनको बीजेपी का एजेंट बता दिया जो पिछले पंद्रह साल से कांग्रेस ही कवर कर रहे हैं। उस पत्रकार ने क्या पूछा था और राहुल गांधी ने उनको क्या कहा, ये जरा एक बार सुन लेते हैं। मैं आपको उसकी वॉइस सुनवा देता हूं रिकॉर्डिंग की।
राहुल जी, राहुल जी जो जजमेंट आया उसको लेकर बीजेपी ने उसको किया है कि आपने ओबीसी का अपमान किया, पूरे देश में प्रेस कॉन्फ्रेंस करने की तैयारी कर रहे हैं कि आपने ओबीसी का अपमान किया था।
भैया देखिए, पहला आपका अटेम्प्ट वहां से आया, दूसरा आपका अटेम्प्ट यहां से आया, तीसरा आपका अटेम्प्ट यहां से आया। आप इतनी डायरेक्टली बीजेपी के लिए क्यों काम कर रहे हो? थोड़ी डिस्कशन से करो यार, थोड़ा घूम घाम के पूछो। क्या देखो मुस्कुरा रहे हैं, घूम घाम। मैं, मैं आपको उदाहरण देता हूं, आप थोड़ा घूम घाम के निकाल लो बोलो, देखो ऐसे बोलो पहले राहुल जी, हाँ तो please please if you want to work for the BJP then bring a BJP flag symbol here and put it on your chest. Then I'll answer you the same way I answer them. Don't pretend to be a pressman.
Vikrant, Rahul ji, Rahul ji, Rahul ji,
हवा निकल गई।
राहुल जी।
सुना आपने? कोई पत्रकार अगर राहुल गांधी से, और ये आदमी लोकतंत्र की दुहाई देते हैं विदेशों में जाकर के कि भारत में लोकतंत्र खतरे में है, और आपके कांग्रेस के मंच से क्या हो रहा है पत्रकार के साथ? ये कहते हैं कि मीडिया स्वतंत्र नहीं है, न्यायपालिका स्वतंत्र नहीं है, हमारे पार्लियामेंट में माइक बंद कर दिए जाते हैं। इन्होंने राष्ट्रपति के अभिभाषण पर पार्लियामेंट में ही खड़े होकर के 40 मिनट से अधिक का भाषण दिया था और केवल गौतम अडानी और मोदी पर बोलते रहे थे ये। तो वो झूठ इनकी अपनी प्रेस कॉन्फ्रेंस में मीडिया के साथ कैसा बिहेव किया जाता है, अगर कोई कठिन प्रश्न पूछ ले तो उस पर ये बीजेपी का एजेंट होने का आरोप मढ़ देते हैं। तो मीडिया को चुप कराने की कोशिश कौन कर रहा है? मीडिया को अपमानित कौन कर रहा है? नरेंद्र मोदी या राहुल गांधी? ये तो हुआ एक प्रकरण और इस पर कई लोगों की प्रतिक्रियाएं आई हैं। एक और कांग्रेस कवर करने वाले पत्रकार का ट्वीट देखिए, क्या कहते हैं वो। राहुल गांधी ने पत्रकार रवि सिसोदिया से के लिए कहा, हवा निकल गई। सोशल मीडिया पर वीडियो पूरा वायरल है। जिस रिपोर्टर को ऐसा कहा गया वो पंद्रह साल से कांग्रेस बीट कवर कर रहे हैं। नेताजी, कांग्रेस का मीडिया विभाग और मीडिया के बीच की संवादहीनता का ये जीता जागता उदाहरण है। कपिल मिश्रा ने देखिए क्या लिखा है। कपिल मिश्रा ने लिखा है कि साधारण सवाल साधारण है, परंतु बौखलाहट असाधारण है। बहुत तीखी प्रतिक्रियाएं लोगों की आई हैं इस पर कि राहुल गांधी किस तरह की लैंग्वेज का प्रयोग उस पत्रकार के बारे में कर रहे हैं। ये देखिए, एक पल्लवी घोष हैं, ये भी कांग्रेस की शुभचिंतक मानी जाती हैं, लेकिन एक शकील अख्तर जो पहले कांग्रेस कवर करते थे, आजकल रिटायर्ड हैं, इन्होंने व्यंग कसा उस पत्रकार पर और क्या लिखा नीचे देखिए, आप इतनी डायरेक्टली बीजेपी के लिए काम क्यों कर रहे हैं? राहुल का गोदी मीडिया पर सीधा हमला, पहली बार राहुल पीसी में। इस पर पल्लवी घोष ने तीखी प्रतिक्रिया व्यक्त की है और उन्होंने कहा है कि यह पत्रकार गोदी नहीं है, सालों से पार्टी कवर किया। सवाल यह था कि बीजेपी कह रही है कि आप ओबीसी के खिलाफ हैं? ये गोदी सवाल है। और अगर आप पत्रकार हैं तो मैं आपको ऑब्जेक्ट नहीं करना चाहिए, या आप भी मतलब चापलूस हैं इनके, राहुल गांधी के। सीधे सीधे उन्होंने ये कहा। ये तो हुआ एक प्रकरण। दूसरा प्रकरण, राजदीप सरदेसाई के बारे में तो आप सब जानते ही हैं, कहां कहां से वो अपनी आरती उतरवा चुके हैं अब तक, कहां कहां उनकी बेइज्जती हो चुकी है। पूर्व राष्ट्रपति प्रणब मुखर्जी जब रिटायर हो गए थे तो ये उनका इंटरव्यू लेने के लिए गए और वो बोल ही रहे थे इनके पहले सवाल पर, इन्होंने उनको टोकते हुए दूसरा सवाल दाग दिया और उसके बाद प्रणब मुखर्जी ने इनकी जो आरती उतारी है उसका वीडियो आपको सोशल मीडिया पर मिल जाएगा। एक बार ये मुकेश अंबानी का इंटरव्यू ले रहे थे, मुकेश अंबानी की प्रशस्ति कर रहे थे, खिंचाई कर रहे थे, पता नहीं, पर मुकेश अंबानी ने इनको कह करके चुप कर दिया, ये कह करके चुप कर दिया कि मैं आपको सीरियसली लेता ही नहीं हूं। राज ठाकरे से इंटरव्यू करते हुए एक बार उन्होंने कुछ गलत बयानी कर दी थी। राज ठाकरे इन पर बरस पड़े थे बहुत बुरी तरीके से कि क्या कहना चाहते हैं, मैं कुत्ते की तरह भौंक रहा हूं। सौरव गांगुली, अनेक ऐसे लोग हैं जो राजदीप सरदेसाई की खटिया खड़ी कर चुके हैं और एक बार तो अमेरिका में ये पिटते पिटते बचे थे, लोग झपट पड़े थे इन पर। वहां नरेंद्र मोदी का पहला विजिट था प्रधानमंत्री बनने के बाद, अच्छी खासी भीड़ उमड़ी थी उनके प्रोग्राम में और ये लोगों से नरेंद्र मोदी के खिलाफ कुछ कहलवाने की कोशिश कर रहे थे लगातार, तो लोगों ने घेर लिया इनको। और उस समय नरेंद्र मोदी की लोकप्रियता चरम पर थी, आज भी है। तब ये वहां पिटते पिटते बचे और जान बचा करके भागे। जब ये किसान आंदोलन हो रहा था तब आईटीओ के पास एक ट्रैक्टर पलट गया था। राजदीप सरदेसाई ने सनसनी फैलाने के लिए, माहौल बिगाड़ने के लिए ये ट्वीट कर दिया कि वो किसान जो ट्रैक्टर चला रहा था पुलिस की गोली से मारा गया, जबकि सबको पता है उसके सीसीटीवी फुटेज भी आ गए थे, ऑन कैमरा सारी चीजें थी कि वो कितनी तेज गति से ट्रैक्टर चला रहा था और बैरिकेड पर वो आड़े तिरछे करके ट्रैक्टर को निकालना चाहता था उसी स्पीड से, और उसका ट्रैक्टर पलटा और वो ट्रैक्टर के नीचे दब करके मर गया।
इसके बाद इनके खिलाफ मुकदमा कायम हुआ, दिल्ली पुलिस ने कराया। इनके ट्वीट को कई दूसरे लोगों ने भी रीट्वीट कर दिया। उनमें मृणाल पांडे, जो कांग्रेस की ही प्रशस्ति करने वाली एक और पत्रकार है, इसके अलावा शशि थरूर ने भी कर दिया। इन सब पर मामले दर्ज हुए, इनकी अकल ठिकाने आई। नरेंद्र मोदी सरकार को बदनाम करने के लिए ये किसी भी हद तक जाते हैं और इनके जो प्रोग्राम के कंटेंट होते हैं, जिस तरीके से ये प्रोग्राम्स को डिजाइन करते हैं, वो भी आप और हम बहुत अच्छे तरीके से जानते हैं कि किस तरीके से किए जाते हैं। ये घोषित रूप से सोनिया गांधी परिवार के कट्टर समर्थक माने जाते हैं और ऐसे अनेक अवसर आए हैं जब पूर्व में भी चाहे जयराम रमेश हों या दूसरे लोग हों, वो राजदीप सरदेसाई को झिड़क चुके हैं, पर अपनी हरकतों से बाज नहीं आते हैं। जब राहुल गांधी प्रेस को संबोधित कर रहे थे शनिवार को, तो इन्होंने हाथ उठाया कुछ कहने के लिए और राहुल गांधी ने क्या कहा इनको, जरा आप भी सुन लीजिए।
And that step is to fight for the truth in this country and to defend the democratic nature of this country that is under... Please let me finish, Rajdeep. Unless you want to answer it for me. You do that also sometimes.
सुन लिया आपने राहुल गांधी ने कैसे आरती उतारी है। वो बीच में कुछ कहना चाहते थे, राहुल गांधी ने कहा कि मुझे अपनी बात पूरी करने दीजिए राजदीप, और अनलेस तुम मेरी तरफ से कुछ अगर कहना चाहते हो तो, और अतीत में मेरी तरफ से बहुत कुछ कह चुके हो। और उसके बाद सोशल मीडिया पर जो आरती उतरी है राजदीप सरदेसाई की, जरा कुछ मैं आपको दिखाता हूं। ये आलोक भट्ट हैं, इन्होंने लिखा है कि Rajdeep Sardesai face after Rahul Gandhi outed him as his unofficial spokesperson is telling. सुनिए दूसरा कमेंट, ये अनिल जोशी हैं, इन्होंने कहा है कि Rahul Gandhi expose the undercover Congress spokesperson Rajdeep Sardesai planted in Aaj Tak group channels. बहुत सारे कमेंट आए हैं, ये देखिए एक और, and then he thanked Rajdeep for speaking up for him.
Now Rajdeep needs an official Congress blaze on his chest. एक और कमेंट देख लेते हैं, अमित मालवीय। अमित मालवीय का कमेंट इस पर भी था और जो इन्होंने पत्रकार को बीजेपी का बताने की कोशिश की उस पर भी था। ये देखिए एक और ट्वीट, समित ठक्कर लिखा है, you do speak for myself sometimes Rajdeep Sardesai says Rahul Gandhi. सच बाहर आ ही गया that Mr and Mrs Sardesai are Nehru dynasty सल। जरा अभिषेक, इन्होंने लिखा है, the press conference of Rahul Gandhi two games, one Rajdeep shown as a loyal Godi media of Congress, second anyone asking question is termed as BJP agent. कोई अगर सवाल पूछ ले राहुल गांधी से जो अप्रिय लगने वाला हो तो वो बीजेपी का एजेंट है। राजदीप सरदेसाई ने एक ट्वीट किया, इससे दुखी होकर के जो ट्रेंड कर रहा था उनका ये सब, उन्होंने लिखा, why I am trading when the press conference was done by Rahul Gandhi. तो पद्मजा हैं, उन्होंने लिखा है कि Rajdeep surely you know why Rahul Gandhi has confidence in you that you could answer on his behalf. He was vocal about it this afternoon. It is an itself insult और ग्लोरिफिकेशन. ये तुम्हारी बेइज्जती है या तुम्हारी प्रशस्ति है? ऐसे ऐसे कमेंट राजदीप सरदेसाई पर लोगों ने जमकर किए हैं। एक और देख लेते हैं, ये देखिए, इन्होंने लिखा है, यहां से चाटा वहां से थप्पड़, तेरा क्या होगा राजदीप। और ये हेडलाइंस बनी आज की जो पोर्टल्स हैं उनकी। देखिए राहुल गांधी ने किस तरह अपने करीबी राजदीप सरदेसाई, सरदेसाई को ही कर दिया बेनकाब। टॉप ट्रेंड कर रहा है राजदीप।
और क्या है इसमें? वरिष्ठ पत्रकार राजदीप सरदेसाई अक्सर अपने राजनीतिक प्रोपेगेंडा के कारण खुद ही बेनकाब हैं और इस बार उन्हें बेनकाब करने का काम किया है राहुल गांधी ने। दिल्ली में कांग्रेस मुख्यालय में प्रेस वार्ता को संबोधित करते हुए जब राहुल गांधी बोल रहे थे तब राजदीप सरदेसाई बीच में ही अपना हाथ उठाने लगे। ऐसे में राहुल गांधी ने राजदीप को डांटते हुए कहा, राजदीप मुझे अपनी बात पूरी करने दीजिए। राहुल ने राजदीप से यह भी कहा कि क्या आप मेरी तरफ से बोलना चाहते हैं, क्योंकि आप अक्सर ऐसा करते हैं। ये जवाब सुनते ही राजदीप सरदेसाई के चेहरे की हवाइयां उड़ गई, क्योंकि राजदीप सरदेसाई को किसी और ने नहीं, राहुल गांधी ने ये सब बातें कही थी। राजदीप सरदेसाई इससे पहले भी किसान आंदोलन में गोली चलाने की झूठी अफवाह फैलाते हुए बेनकाब हुए थे। इसकी भूमिका को लेकर अक्सर भी पहले भी सवाल उठते रहे। ये कहा जाता रहा कि इंडिया टुडे ग्रुप में उन्हें खास तौर पर एक विशेष मकसद के लिए रखा गया है ताकि राजनीति के दोनों पक्ष को हर तरीके से साधा जा सके। इसी वजह से इंडिया टुडे ग्रुप को शुद्ध व्यापारी वर्ग कहा जाता है, क्योंकि वो हर तरीके से सत्ता को साधने का काम करता है। अमन चोपड़ा का ट्वीट देखिए। राहुल गांधी ने एक पत्रकार को कहा, आप मेरी तरफ से जवाब देना चाहते हो जो आप देते रहते हो। दूसरे पत्रकार से कहा, हवा निकल गई। देश को गोदी पिद्दी का सही मतलब समझाने के लिए आपका धन्यवाद राहुल गांधी जी। तो राजदीप सरदेसाई वाला प्रकरण और रवि सिसोदिया वाला, भदौरिया वाला प्रकरण, दोनों ही कांग्रेस को और राहुल गांधी की एरोगेंट को बेनकाब करने के लिए काफी है। लेकिन राहुल गांधी ने जो आरती उतारी है राजदीप सरदेसाई की, वो भी भरी प्रेस कॉन्फ्रेंस में पूरे मीडिया के सामने लाइव, इससे क्या राजदीप सरदेसाई को अकल आएगी या ये अब भी इस खानदान की और कांग्रेस की चमचागिरी करते रहेंगे, चापलूसी करते रहेंगे? अभी के लिए इतना ही। बहुत बहुत धन्यवाद। अगर आपको ये चैनल और इसके कंटेंट पसंद आ रहे हैं तो लाइक करें, कमेंट करें, वीडियो को शेयर भी करें। अभी तक अगर आपने ये चैनल सब्सक्राइब नहीं किया है तो सब्सक्राइब कर लें और साथ में लगे बेल आइकॉन को दबा दें ताकि आगे आने वाले वीडियो और उनके नोटिफिकेशन आप तक पहुंचते रहें। बहुत बहुत धन्यवाद। नमस्कार।